गाइस अपनी पिछली वीडियो से आगे स्टार्ट करते हैं। उसमें हमने बात करी थी फाइनल अकाउंट्स के इंट्रोडक्शन की। अब हम बात करेंगे फाइनल अकाउंट्स के फॉर्मेट्स की। तो सबसे पहला फॉर्मेट बनता है, वो बनता है ट्रेडिंग अकाउंट का। ट्रेडिंग अकाउंट में आपको एक बात बताई थी कि उसमें आते हैं फैक्ट्री से रिलेटेड खर्चे। तो जो भी चीज़ फैक्ट्री में होगी वो इसके अंदर आएगी, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपको लिखना पड़ेगा ट्रेडिंग अकाउंट, और फिर जिस साल का उन्होंने क्वेश्चन है बनाने को दिया है उस साल का, जैसे दे देंगे वो 18 से 19 या 20 से 21 या 21 से 22, तो वो यहाँ डाल देंगे डेट में, ठीक है। उसके बाद ये डेबिट साइड होती है, ये क्रेडिट साइड होती है। ये लिखने के लिए नहीं होती, बस समझाने के लिए बोला है मैंने आपको। क्यों बोला है? क्योंकि जो डेबिट है वो ज़्यादातर हम जनरल एंट्रीज में करता रहे, सब जगह करते रहे। डेबिट साइड में क्या आता है, हमारे ज़्यादातर खर्चे आते हैं। तो यहाँ आप ध्यान से देखोगे तो यहाँ ज़्यादातर खर्चे ही आएंगे। और क्रेडिट साइड में क्या होता है, ज़्यादातर इनकम होती है, तो इनकम हमारी यहाँ पुट होती है। जैसे सेल्स करने से हमें इनकम मिलती है तो सेल्स यहाँ आ गया। क्लोजिंग स्टॉक हमारा वो सामान है जो बिकेगा और हमें पैसे देगा, तो ये भी एक तरह से इनकम ही होगी, तो इसलिए क्रेडिट साइड आती है। अब इसके अंदर की जो एंट्रीज हैं उनकी बात कर लेते हैं। ओपनिंग, ओपनिंग स्टॉक क्या होता है? ओपनिंग स्टॉक वो स्टॉक होगा जो पिछले साल का बचा हुआ होगा। ये पूरा माल भी तैयार हो सकता है कि बिल्कुल फिनिश्ड गुड है कि अब बेचने के लिए तैयार है, ये वर्क इन प्रोग्रेस हो सकता है कि आधा अधूरा बना है, या ये रॉ मटेरियल में हो सकता है कि जितना भी जो भी बचा है वो हमारा लास्ट ईयर का इस साल ट्रांसफ़र हो जाएगा ओपनिंग स्टॉक में, और उसकी अमाउंट यहाँ डालेंगे। फिर आएगा आपका परचेज। परचेज में क्या करेंगे, डायरेक्ट एंट्री नहीं करेंगे, यहाँ एंट्री करेंगे, अमाउंट डालेंगे यहाँ पे, फिर उसमें से परचेज रिटर्न को लेस कर देंगे, ठीक है। कई बार वो परचेज रिटर्न की जगह नाम डाल देते हैं रिटर्न आउटवर्ड्स, तो उसको भी माइनस कर देंगे और दोनों को माइनस करने के बाद जो आएगा वो इधर डाल देंगे। फिर वेजेस आपको ऑलरेडी बताया था, फैक्ट्री से रिलेटेड खर्चा है, डेबिट में आएगा। तो क्या करते हैं कई बार वो वेजेस ना देके वो देते हैं वेजेस एंड सैलरीज। तो हमें आगे वाले को देखना है, पीछे वाले को नहीं देखना। अगर पीछे वाला देखेंगे तो सैलरीज तो पीएनएल में जाना पड़ेगा, नहीं, पर जो आगे दिया होगा, आगे अगर वेजेस दिया है तो वो यहाँ पे आएगा। फिर कैरेज इनवर्ड, कैरेज इनवर्ड मतलब क्या होता है, फैक्ट्री के अंदर कोई सामान आ रहा है तो फैक्ट्री में जो भी अंदर आ रहा है उसका खर्चा फैक्ट्री ही उठाएगी, तो वो यहाँ आ जाएगा। उसके अलावा पावर, वाटर वो भी इसमें आएगा, फैक्ट्री का रेंट वो भी इसमें आएगा, मैन्युफैक्चरिंग एक्सपेंस वो भी इसमें आएगा, इंपोर्ट कस्टम ड्यूटी वो भी इसमें आएगी, प्रोडक्शन पे कोई रॉयल्टी देनी पड़ रही है आपको वो भी यहाँ आएगा, ठीक है। ग्रोस प्रॉफिट की बात अभी बाद में करेंगे। इस साइड में आपका सेल्स आएगा, उसी तरह सेल्स रिटर्न लेस कर देंगे जो भी, और सेल्स रिटर्न की जगह यहाँ भी कुछ और नाम देते हैं, जैसे वहाँ रिटर्न आउटवर्ड दिया तो यहाँ रिटर्न इनवर्ड डाल देते हैं, तो जो भी होगा उनको इधर कैलकुलेट करके इधर उसकी अमाउंट डालेंगे, और क्लोजिंग स्टॉक लास्ट में, ठीक है। बाकी ग्रोस लॉस और ग्रोस प्रॉफिट ये आपको निकालना पड़ेगा। कैसे निकालना पड़ेगा, इधर का टोटल करेंगे आप क्लोजिंग स्टॉक तक का, इधर इधर तक का टोटल करेंगे, ठीक है। जिधर का जिधर बैलेंसिंग फिगर आ रही होगी, मतलब जिधर वैल्यू कम आ रही होगी, मान लीजिए अगर इधर 10 लाख आ रही है, इधर 8 लाख आ रही है, तो यहाँ 2 लाख कम है, तो वो आपका ग्रोस प्रॉफिट में आ जाएगा।
अगर इधर दस लाख है, इधर आठ लाख है, तो इधर कम है तो आपका ग्रोस लॉस में आ जाएगा, जिसको हम आगे जाके ट्रांसफ़र करेंगे पी एल के डेबिट साइड में, और यहाँ पे इसको ट्रांसफ़र करेंगे क्रेडिट साइड में। अगर ग्रोस प्रॉफिट हो रहा है तो क्रेडिट साइड और ग्रोस लॉस हो रहा है तो डेबिट साइड। अब हम बात करेंगे फाइनल अकाउंट्स के दूसरे अकाउंट की, जो है प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट। इसका फॉर्मेट आपको दिखा रखा है पीछे मेरे ही, आपकी बुक में भी मिल जाएगा, तो बुक में से करना चाहें तो बुक में से कर लीजिए, क्योंकि यहाँ तो वैसे भी इसकी सारी एंट्री आई नहीं, इसमें और भी बहुत सारी एंट्री आती है इस साइड। तो समझाने की कोशिश करते हैं आपको। तो जो हमारा पिछला अकाउंट था ट्रेडिंग अकाउंट, अगर उसमें हमारा ग्रोस लॉस आ रहा है तो सबसे ऊपर उसको डालेंगे इस साइड, अगर ग्रोस प्रॉफिट आ रहा है तो इस साइड डालेंगे, ठीक है। ये डिपेंड करेगा कि पिछले अकाउंट में ट्रेडिंग अकाउंट में क्या आ रहा है। उसके बाद की बात है, उसमें बताया था आपको ये प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट है, तो इसमें सारे ऑफिस के खर्चे आएंगे, तो देखिएगा डेबिट साइड वैसे भी सारे एक्सपेंसेस आते हैं, तो to office and administration expense, to salaries, salaries and wages. इसमें सैलरीज आ गया है ना तो सैलरी फिर पी एंड एल में आ जाएगा, अगर वेजेस आ गया था तो ट्रेडिंग में, और सैलरीज आगे आया तो पी एंड एल में। फिर rent account, printing and stationery, postage, telephone, office lighting, electricity. देखो पावर नहीं आया, पावर उसमें आया था तो ट्रेडिंग में। तो इसमें ज़्यादातर जितने भी आपके डेबिट साइड सारे के सारे खर्चे हैं, legal expense, insurance premium, audit fees, carriage freight outward. हाँ, एक ध्यान रखने वाले बच्चे जो गलती करते हैं, क्या कैरेज इनवर्ड आएगा तो वो जाएगा ट्रेडिंग में, कैरेज आउटवर्ड आएगा तो वो आएगा पी एंड एल में। Travelling expense, selling and distribution expense, और इसके अलावा हमारा कोई लॉस हो गया by fire, loss by theft, हमने कोई प्रॉपर्टी बेची उसमें लॉस आ गया, तो वो सब इसमें आएगा। अब इसमें इतनी जगह नहीं थी कि इसमें हम एंट्री कर पाते, तो फिर भी मैं आपको बता रहा हूँ। तो जैसे क्वेश्चन में जो जो चीज़ें आएंगी वो हम डालते जाएंगे। क्रेडिट साइड आप देखोगे तो क्रेडिट साइड वही चीज़ है जहाँ से आपको इनकम मिल रही हो, जैसे रेंट रिसीव्ड हुआ, पैसा मिला, डिस्काउंट रिसीव्ड हुआ, एक तरह की इनकम ही है। रिबेट्स मतलब छूट मिली आपको, आपने किसी चीज़ की पेमेंट करी टाइम से पहले तो आपको रिबेट मिल गई। Commission received, interest received, dividend received, आपने किसी कंपनी के शेयर्स खरीद रखे थे तो आपको उस पर डिविडेंड मिला है, पैसा मिला है। बैड डेट्स जो थे उन्होंने पैसा वापस कर दिया, बैड डेट्स तो सबको मालूम है, वो डेटर्स जो हमें पैसा नहीं दे पाते उन्हें बैड डेट्स बोल देते हैं। तो बाद में अगर उन्होंने पैसे दे दिए तो बैड डेट्स रिकवर्ड अकाउंट में चला जाता है। कोई हमने फिक्स एसेट्स बेची उस पर हमें फ़ायदा हुआ तो वो इस साइड आएगा, नुकसान हुआ तो उस साइड आएगा। मिसलेनियस रिसिप्ट, अब इसमें भी सारी एंट्री नहीं होती, तो मिसलेनियस में जो छोटे मोटे फ़ायदे हमें, रिसिप्ट मतलब इनकम आ रही है हमें, तो वो सब इसमें ट्रांसफ़र हो जाएंगी। अप्रेंटिस फीस और प्रीमियम, ठीक है। उसके बाद जैसे उसमें हमारा ग्रोस प्रॉफिट और ग्रोस लॉस होता था, तो इसमें नेट प्रॉफिट और नेट लॉस होता है। तो यहाँ तक का टोटल करेंगे, वहाँ तक का टोटल करेंगे, वही अगर यहाँ दस लाख आ रहा है और वहाँ आठ लाख आ रहा है तो दो लाख यहाँ डाल के किसमें, नेट प्रॉफिट में डाल देंगे। अगर यहाँ दस लाख आ रहा है और यहाँ आठ लाख आ रहा है तो यहाँ दो लाख नेट लॉस में डाल देंगे, और ये दोनों ही ट्रांसफ़र होंगे किसमें, कैपिटल अकाउंट में, बैलेंस शीट में, ठीक है। और बैलेंस शीट हम इससे बाद बनाते हैं। अब अब हम बात कर रहे हैं फाइनल स्टेटमेंट के तीसरे अकाउंट की, जो है बैलेंस शीट। अब बैलेंस शीट कैसे बनाते हैं देखते हैं। तो लेफ्ट साइड आता है हमारी लाइबिलिटीज़, राइट साइड आती है हमारी एसेट्स। स्टार्टिंग करेंगे बैलेंस शीट एज एट जो भी साल दे रखा है उससे। तो सबसे ऊपर आएंगी करंट लाइबिलिटीज़, ठीक है। करंट लाइबिलिटीज़ और लॉन्ग टर्म लाइबिलिटीज़ नीचे आती हैं। करंट और लॉन्ग टर्म में क्या अंतर होता है, जो लाइबिलिटीज़ एक साल के अंदर पे हो जाएगी वो आ जाएगी करंट में, और जो एक साल से ज़्यादा टाइम लगाएगी वो आएगी लॉन्ग टर्म में। अब करंट में आएगी आपकी bank overdraft, bills payable, outstanding expense, sundry creditors, income received in advance. Outstanding expense क्या होता है? ठीक है, आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस वो होता है कि जो हम खर्चा तो कर चुके हैं पर अभी तक पैसे नहीं दिए हैं। जैसे उधारी में हम Frooti, Pepsi, cold drink, momos, French fries खाए जा रहे हैं और दुकान वाले को बोल रहे हैं भाई महीने के आखिर में देंगे, तो वो हो गया हमारे आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस। फिर इनकम रिसीव्ड इन एडवांस, ये कौन सी होगी? इसमें हो गया जैसे मम्मी बोलती थी आपकी कि जाओ सामान ले आओ, पहले बोलते थे ना ना मम्मी पहले पैसे दो, भी पचास रुपये मेरे, फिर मैं सामान लेकर आऊँगा, तो वो आएगी इसमें, क्योंकि काम आपने किया नहीं है पर पैसे पहले ले लिए। फिर है लॉन्ग टर्म लाइबिलिटीज़, उसमें आएगा लोन, ठीक है, कैपिटल। कैपिटल की डायरेक्ट अमाउंट वहाँ पुट नहीं करेंगे, पहले यहाँ डालेंगे, फिर उसमें नेट प्रॉफिट ऐड करेंगे। जब नेट प्रॉफिट कौन सा होगा, जो पिछला अकाउंट था पी एन एल वाला, अगर उसमें नेट प्रॉफिट आ रहा है तो ऐड हो जाएगा, अगर उसमें नेट लॉस आ रहा था तो उसमें फिर माइनस होगा, और ड्राइंग्स कोई दे रखी है तो वो भी लेस हो जाएगी, और फिर टोटलिंग करने के बाद यहाँ डालेंगे। फिर करंट एसेट्स, करंट एसेट्स में cash in hand, cash at bank, मतलब बैंक में जो पैसा पड़ा है वो बैंक वाला, bill receivable, sundry debtors, prepaid expenses. Prepaid expenses कौन से वाले, जो वोडाफोन में, आइडिया में, हच में होता है। क्या होता है कि हम पहले पैसे देते हैं उसके बाद उसको इस्तेमाल करते हैं, कॉलिंग उसके बाद स्टार्ट होती है ना, पहले पैक डलता है उसके बाद हम वो करते हैं, तो वो होता है प्रीपेड एक्सपेंस कि हमने पेमेंट पहले कर दी, प्रीपेड रेंट पे कर दिया हमने कि पहले एडवांस दे दिया रेंट का और भरेंगे उसमें बाद में। फिर होती है एक्रूड इनकम। ये इनकम क्या होती है कि हमने काम कर दिया, हमें तो अभी तक पैसे नहीं मिले पर मिल रहे हैं पैसे, ठीक है। फिर क्लोजिंग स्टॉक, क्लोजिंग स्टॉक को बॉक्स में इसलिए लिया है और स्टार स्पेस इसलिए बनाया है क्योंकि मेनली जो क्लोजिंग स्टॉक आता है वो आता है हमारा ट्रेडिंग अकाउंट में, दिखाया था ना, ध्यान होगा आपको। तो ट्रेडिंग यहाँ भी क्यों आ गया, यहाँ तब आएगा जो आपका क्वेश्चन होगा। अगर क्वेश्चन ट्रायल बैलेंस में दे रखा है या ऐसे बॉक्स में दे रखा है और क्लोजिंग स्टॉक उसके अंदर है तो, तो फिर वो एक ही जगह आएगा, कहाँ पे, ट्रेडिंग में। पर अगर ये नीचे एक पॉइंट बना के एडजस्टमेंट की तरह दे दिया कि क्लोजिंग स्टॉक एज दस हज़ार करके नीचे अलग से पॉइंट बना के, तो फिर वो दो जगह आएगा। दो जगह कौन कौन सी, एक तो आएगा ट्रेडिंग के उसमें क्रेडिट साइड और दूसरा आएगा वो एसेट साइड। ये ध्यान रखने वाली बात है। फिर इन्वेस्टमेंट, फिक्स्ड एसेट्स, ये फिक्स्ड एसेट्स कौन सी होगी, fixed assets furniture and fixture, plant, machinery, building, land, goodwill. तो ये सारी एंट्री, गुडविल तो पता ही होगा, गुडविल ख्याति, हिंदी में इसको बोलते हैं ख्याति। गुडविल मतलब क्या होता है कि कोई कंपनी कितनी पॉपुलर है। एक तरफ है आपके पास नॉर्मल जूते, एक तरफ है आपके पास बाटा के, एडिडास के, रिबॉक के, तो उन कंपनियों का नाम ही इतना चलता है, तो उनकी गुडविल उतनी अच्छी है।
तो आप सब समझ गए। उसके बाद इधर का टोटल करेंगे, इधर का टोटल करेंगे, अगर दोनों मैच हो गए तो क्वेश्चन सही हो गया आपका, और मैच ना होगा तो फिर गलत हो गया।